नमस्कार साथियों, स्वागत और अभिनंदन आप सभी का। साथियों, आज इस बिंदु के बारे में चर्चा करेंगे, वो है राज्यसभा चुनाव। हाल ही के अंदर आपने देखे होंगे कि कांग्रेस को ज्यादा सीटें आई, बीजेपी को एक सीट आई। आप सोच रहे होंगे सर हमें तो पता ही नहीं चला, हमने तो वोट ही नहीं दिया, फिर भी ये राज्यसभा का चुनाव हुआ कैसे, लोगों ने कैसे लोगों को चुन लिया, हमें क्यों पता नहीं चला, क्या होता है ये राज्यसभा, आइए इनके बारे में जानते हैं। और बातें केवल वही करेंगे जो आपके एग्जाम के लिए काम आएगी। तो साथियों, आज का जो हमारा बिंदु है वो है आपके हाल ही में राज्यसभा चुनाव। सबसे पहले ये जानते हैं कि ये राज्यसभा होता क्या है। देखिएगा, राज्यसभा क्या है, याद रखिए ये एक उच्च सदन है और ये एक प्रकार का स्थायी सदन है। यहां से दो बातें और निकलती है। आप कहेंगे सर यदि उच्च सदन राज्यसभा है तो निम्न सदन कौन सा है, वो लोकसभा। अच्छा, स्थायी सदन का मतलब क्या हुआ, ये हमेशा बने रहने वाला सभा है राज्यसभा, मतलब राज्यसभा को कभी भंग नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि इनमें जो सदस्य होते हैं वो प्रति दो वर्ष के बाद में कोई ना कोई सेवानिवृत्त होता है, और कितने, तो एक तिहाई, मतलब लगातार चलने वाला है ये, इसे कभी भंग नहीं किया जा सकता, याद रखिएगा। इसीलिए आप देखते हैं कि राज्यसभा के अंदर अभी हमारे राजस्थान में चार सदस्यों के चुनाव है, जबकि हमारे राजस्थान में राज्यसभा की सीटें कितनी है टोटल दस। तो प्रत्येक दो वर्ष में एक तिहाई सदस्य सेवानिवृत्त होते हैं और उनके वापस चुनाव होते हैं। ये चुनाव होते कैसे, उनके बारे में भी चर्चा करेंगे। तो यहां पर आपने ये जाना कि ये राज्यसभा क्या है, उच्च सदन है और एक प्रकार का स्थायी सदन। क्लियर। दूसरी बात, ये राज्यसभा है, इसमें अधिकतम कितने सदस्य हो सकते हैं, अधिकतम सदस्य संख्या कितनी है, याद रखिएगा 250। लेकिन वर्तमान के अंदर कितनी है, 245। आप कहेंगे सर ये 233 प्लस 12, इसका मतलब क्या है, 245 के अंदर याद रखिएगा 12 वे हैं जिन्हें मनोनीत करेंगे। मनोनीत का मतलब डायरेक्ट मन से ही चुना जाएगा उनको, उनके लिए कोई मतदान नहीं होंगे। बाकी 233 के अंदर वोट होंगे, वो कैसे होंगे आगे चर्चा करते हैं। अगली बात कि सर ये जो राज्यसभा है, राज्यसभा सदस्य बनने के लिए कितनी आयु होनी चाहिए, तो 30 वर्ष से अधिक। अच्छा, राज्यसभा का जो सदस्य है उसका कार्यकाल कितना होगा, छह वर्ष। छह वर्ष का कार्यकाल और आयु कितनी, 30 वर्ष से अधिक। आप कहेंगे सर सभापति कौन, राज्यसभा के जो सभापति हैं वो होते हैं आपके भारत के उपराष्ट्रपति। वर्तमान के अंदर राज्यसभा के जो सभापति हैं वो है आपके वेंकैया नायडू, क्योंकि यही है वर्तमान के अंदर उपराष्ट्रपति।
अच्छा, उपसभापति कौन है? तो वो है हरिवंश नारायण सिंह वर्तमान में। ये सारी बातें क्लियर हुई। राज्यसभा क्या है, अधिकतम कितनी संख्या, वर्तमान में कितने सदस्य हैं, इनमें मनोनीत कितने होते हैं, सदस्य बनने के लिए कितनी आयु चाहिए, सदस्य का कार्यकाल, सभापति, उपसभापति। अब आते हैं वर्तमान के अंदर कि वर्तमान में चर्चा क्या है। पहली बात तो ये कि सर राज्यसभा का चुनाव ऐसे कैसे हो गया, हमने तो वोट दिए ही नहीं। साथियों, राज्यसभा के चुनाव लोकसभा और विधानसभा से अलग हैं। लोकसभा और विधानसभा के अंदर तो आम जनता भाग लेती है, हम सब वोट देने जाते हैं, लेकिन राज्यसभा के अंदर जो मतदान करते हैं उनके अंदर होते हैं विधायक, जिसे हम पहले चुन के भेज देते हैं, वो आगे जिसे चुनते हैं वह है राज्यसभा सदस्य। वर्तमान के अंदर राज्यसभा के हमारे राजस्थान के प्रतिनिधि कितने, वैसे दस हैं, लेकिन वर्तमान में स्थिति क्या है, आपको यह भी एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि राजस्थान से राज्यसभा सदस्य दस है, याद रखिएगा। इस दिन, इस दस की स्थिति क्या है, इसमें देखिएगा छह सदस्य तो हैं कांग्रेस के और चार हैं बीजेपी के। दस कांग्रेस के, सॉरी राजस्थान के टोटल दस सदस्य हैं, जिनमें से छह कांग्रेस के हैं और चार किनके हैं, याद रखिएगा भाजपा के। चार भाजपा के कौन कौन हैं, तो किरोड़ी लाल मीणा, भूपेंद्र यादव, राजेंद्र गहलोत। लेकिन जो नव निर्वाचित जो अभी हुए हैं हाल ही में, उनमें है घनश्याम तिवाड़ी। पहले ये बीजेपी में ही थे, फिर आगे चलकर अलग हो गए, लेकिन वापस जुड़ गए। एक तो बीजेपी में नव निर्वाचित हुए हाल ही में कौन, घनश्याम तिवाड़ी। इधर छह कौन कौन है, तो डॉक्टर मनमोहन सिंह, केसी वेणुगोपाल, नीरज डांगी, ये तो तीन पहले, अभी जो नव निर्वाचित हुए वो और तीन हैं। कौन कौन, रणदीप सुरजेवाला, मुकुल और प्रमोद तिवाड़ी। तो आपको पूछा जा सकता है कि हाल ही में संपन्न हुए राज्यसभा चुनाव के तहत निम्न में से बीजेपी के कौन, तो घनश्याम तिवाड़ी, कांग्रेस के कौन, तो रणदीप सुरजेवाला, मुकुल व प्रमोद तिवाड़ी। ये चर्चा थी साथियों आपके राज्यसभा चुनाव जो हाल ही के अंदर हुए, और ये भी आपने जाना कि राज्यसभा होती क्या है। फिर मिलेंगे इसी प्रकार एक रोचक तथ्य के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।